Hello and welcome to my Python tutorial. इस tutorial में हम Stroing Slicing के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इमीडिएट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। The process of slicing allows programmers to extract information from a string of data. Slicing की मदद से हम स्ट्रिंग में से किसी यूजफुल इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मतलब अगर हमें उस स्ट्रिंग डेटा का कोई पार्ट यूज़ करना है देन हम Stroing Slicing का यूज़ करते हैं। Slicing can be done by using range slice operator and slice function. String data की स्लाइसिंग हम दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला रेंज स्लाइस ऑपरेटर और दूसरा स्लाइस फंक्शन। अब हम एक प्रोग्राम के थ्रू देखेंगे कि हम किस तरह से स्ट्रिंग की स्लाइसिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने वी एस कोड ओपन कर लिया है। अब हम यहाँ पर स्ट्रिंग की स्लाइसिंग करेंगे। तो Stroing Slicing के लिए हमने जो दो मेथड पढ़े थे उनमें से एक था रेंज स्लाइस ऑपरेटर के थ्रू। तो सबसे पहले मैं रेंज स्लाइस ऑपरेटर का सिंटैक्स लिख देता हूँ। हैश रेंज स्लाइस ऑपरेटर के लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं एंड सबसे पहले स्टार्टिंग इंडेक्स होता है हमारा, स्टार्टिंग इंडेक्स, और फिर स्टॉप, जहाँ पर हमें स्टॉप करना है। लेकिन जहाँ पर स्ट्रिंग स्टॉप होगी उसके इंडेक्स में से एक नेगेटिव हटा करके, मतलब एक माइनस करके जो इंडेक्स हमारे पास आ रहा होगा, मतलब जैसे मैंने वन से स्टार्ट किया है एंड यहाँ पर दे दिया फोर, तो यहाँ पर फोर काउंट नहीं होगा, यहाँ पर थ्री काउंट होगा एंड थ्री वाले इंडेक्स तक जो हमारी स्लाइसिंग होगी वो हो जाएगी। देखते हैं हम कैसे। तो अब यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल ले लिया हेलो पाइथन, मैंने एक वेरिएबल लिया है एंड उसमें एक स्ट्रिंग पास की है हेलो पाइथन। अब मैं चाहता हूँ इस स्ट्रिंग में से ये पाइथन वाला डेटा जो है ये मेरे पास आ जाए निकल के, तो इसके लिए मैं Stroing Slicing का यूज़ करूंगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मैं लिखता हूँ प्रिंट, मेरे को एबीसी में से एक्सट्रैक्ट करना पाइथन को, तो मैं एबीसी लिखूंगा। अब हम अपना स्टार्टिंग इंडेक्स लिखेंगे, तो मैं लिख देता हूँ कि मुझे इतना डेटा चाहिए ना, ये वाला, तो मैं इधर से काउंट करूंगा zero one two three four and five. Five के बाद वाला इंडेक्स चाहिए और कहाँ तक चाहिए मेरे को, six seven eight nine ten eleven. अगर मैंने इलेवन ले लिया तो इलेवन माइनस वन टेन हो जाएगा, मतलब ये ओ तक आ पाएगा। पर अगर मैं ट्वेल्व दे दूंगा इधर तो ट्वेल्व माइनस वन इलेवन हो जाएगा और हमारे पास पाइथन वाला ये जो डेटा ये निकल के आ जाएगा। मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड इसे यहाँ पर रन करवाता हूँ, पाइथन पाइथन डॉट पी वाई। तो देखिए हमारे पास पाइथन लिख करके आ गया। इसने सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स फाइव से लेकर के इंडेक्स इलेवन तक का डेटा हमें रिटर्न कर दिया। आप यहाँ पर कितनी भी बड़ी वैल्यू दे सकते हैं, लेकिन वो वहीं तक ही रहेगा जहाँ तक, मतलब इस, इस स्ट्रिंग की लेंथ उतनी रहेगी जितनी हमने दी है।
ये देखिए अभी भी आ रहा है। मैंने आप लोगों को एक बात और बताई थी कि अगर हम स्ट्रिंग की इंडेक्सिंग राइट टू लेफ्ट करें, मतलब यहाँ से, तो वो क्या हो जाएगी, माइनस वन से स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर क्या दे देता हूँ, मैं देता हूँ माइनस वन से, और मैं चाहता हूँ कि कहाँ तक एंड हो, मैं यहाँ पे क्या दे देता हूँ माइनस सिक्स, क्योंकि ये यहाँ से स्टार्ट हो रही है, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. अभी यही करके देखते हैं हम, इससे ही आउटपुट ला करके देखते हैं। मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए यहाँ पर कुछ भी नहीं आया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब भी हम स्लाइसिंग करेंगे स्ट्रिंग की तो वो स्लाइसिंग यहाँ से स्टार्ट होगी, ना कि यहाँ से। ये बात आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, स्ट्रिंग की स्लाइसिंग यहाँ से स्टार्ट होगी। तो हम इस तरीके से इंडेक्सिंग नहीं कर सकते अगर नेगेटिव करके करें तो। हमें यहाँ पर एक सेट, एक इंडेक्स पॉजिटिव में देना पड़ेगा। ऑल्सो अगर मैं नेगेटिव में देना चाहूँ तो मैं नेगेटिव में भी दे सकता हूँ। तो नेगेटिव में क्या करूँगा मैं, माइनस सिक्स से स्टार्ट करूँगा, मतलब यहाँ से ये String Slicing यहाँ से स्टार्ट होगी तो सबसे पहले क्या आएगा, माइनस सिक्स, माइनस सिक्स, अब आ जाएगा हमारा माइनस सेवन, सॉरी हम यहाँ से काउंट करते हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. तो माइनस सिक्स ले लिया मैंने। ऑल्सो मैं यहाँ पे क्या ले सकता हूँ, मैं यहाँ पे लेता हूँ माइनस वन, माइनस वन। अब मैं फाइल को सेव करवाता हूँ एंड इसे मैं रन करवाऊंगा तो अभी आ रहा है P Y T H O. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अगर अब मैं जीरो ले लूंगा तो स्ट्रिंग यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, तो इसलिए मेरे को यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा, यहाँ पर एक पॉजिटिव इंडेक्स लेना पड़ेगा। कौन सा इंडेक्स? ट्वेल्व। अब मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं यहाँ पर रन करवाता हूँ तो ये देखिए हमारे पास पाइथन आ रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इसे इस तरीके से लिख देता हूँ तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, हम ये और चेक कर लेते हैं। मैं सेव करता हूँ, रन करवाता हूँ। इस केस में अगर हम स्टार्टिंग और एंडिंग नहीं देते हैं इंडेक्स, तो हमारे पास स्ट्रिंग की स्लाइसिंग नहीं होती है। जैसी हम स्ट्रिंग वेरिएबल में स्टोर करवाएंगे वैसी स्ट्रिंग हमारे पास रिटर्न हो जाएगी। अब हम अपना नेक्स्ट, अब हम अपना नेक्स्ट मेथड देखते हैं String Slicing का, जिसमें हम स्लाइस फंक्शन का यूज करके स्ट्रिंग की स्लाइसिंग करेंगे। मैं एक बात और आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर हमारे पास स्टॉप के अलावा एक आर्ग्यूमेंट और होता है रेंज स्लाइस ऑपरेटर में, जो होता है स्टेप आर्ग्यूमेंट। अब स्टेप आर्ग्यूमेंट क्या करता है कि हम जब भी स्लाइसिंग करेंगे तो वो कितने स्टेप्स को ले ले करके स्ट्रिंग को स्लाइस करेगा। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ, जैसे मैं दे देता हूँ वन से ट्वेल्व तक, एंड मैं चाहता हूँ स्टेपिंग वन की, जो कि बाय डिफॉल्ट होती है। मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं रन करवाता हूँ तो अभी हमारे पास क्या आएगा, ई से स्टार्ट होगा एंड एन तक जितना भी है डेटा आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर मैं टू कर दूं तो हमारे पास तो हमारे पास टू स्टेप्स लेकर के स्ट्रिंग की स्लाइसिंग हो जाएगी। ये देखिए। ई आया एल आया वाई एच एन और एक स्पेस भी आया। ई क्यों आया? क्योंकि फ़र्स्ट से स्टार्ट हुआ है एंड ट्वेल्व तक गई है हमारी स्लाइसिंग और उसमें टू टू का स्टेप लगा है स्ट्रिंग को स्लाइस करने के लिए। अब हम अपना स्लाइस वाला मेथड यूज़ करते हैं, जिसके थ्रू हम स्लाइसिंग करेंगे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ? तो मैं इसको डिलीट करता हूँ एंड मैं अगेन स्ट्रिंग ले लेता हूँ is equals to hello Python you you are awesome and अब अगर हमें स्लाइस फ़ंक्शन का यूज़ करना है तो उसके लिए मैं मैं प्रिंट लेता हूँ, जिससे कि आउटपुट मेरे पास स्क्रीन पर प्रिंट होकर के आ जाएगा। अब मैं अपनी स्ट्रिंग लेता हूँ एंड स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाता हूँ। अब यहाँ पर मैं स्लाइस फ़ंक्शन का यूज़ करूँगा। अब जिस तरह से हमने starting index top and step का यहाँ पर यूज़ किया था, बिल्कुल वैसे ही ये स्लाइस में यूज़ करना है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले यहाँ पर जैसे हमने फाइव कॉमा ट्वेल्व दिया था, मैं फ़ाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ। ये देखिए हमारे पास पाइथन प्रिंट होकर क्या आ रहा है। और मैं इसे और भी आगे बढ़ा सकता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये हो जाए एटीन। फ़ाइल सेव एंड अब रन करवाते हैं इसको। तो देखिए ये पूरी की पूरी स्ट्रिंग दे रहा है, जो कि फाइव से इंडेक्स फाइव से लेकर के एटीन के बीच में आ रही है। अगर हम स्लाइस फ़ंक्शन को एम्प्टी छोड़ देंगे और फिर फ़ाइल को सेव करके करेंगे एंड इधर रन करवाएँगे तो हमारे पास एक एरर आ जाएगा, बिकॉज़ इसमें एक ना एक आर्गूमेंट हमें पास ही करना पड़ेगा। और उसमें ऐसा नहीं था, हमें सिर्फ और सिर्फ कॉलन पास कर देना था, तो हमारे पास पूरी पूरी स्ट्रिंग रिटर्न होकर के आ जाती है। बस मैं यहाँ पर अगर ज़ीरो पास कर दूंगा या नन पास कर दूंगा तो हमारे पास ऐसा ही आउटपुट आएगा कुछ। यहाँ पर मैं है ना ज़ीरो पास कर, नन पास कर देता हूँ, none, file save and run. तो ये देखिए हमारे पास वो पूरा का पूरा स्ट्रिंग रिटर्न होकर के आ चुका है। ऑल्सो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं स्टार्टिंग इंडेक्स देता हूँ वन कॉमा फोर्टीन कॉमा टू की स्टेपिंग। अब मैं फाइल को सेव करूँगा एंड यहाँ पर रन करवाता हूँ। तो देखिए टू की स्टेपिंग दे करके हमारी स्ट्रिंग का जो डेटा था वो स्लाइस होकर के यहाँ पर आपको प्रिंट होकर के दिख रहा है। तो इस ट्यूटोरियल के थ्रू आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कि हम किस तरह से स्ट्रिंग की स्लाइसिंग करके डेटा को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं स्ट्रिंग में, स्ट्रिंग में से, एंड हम किस तरह से रेंज स्लाइस ऑपरेटर का यूज़ करते हैं एंड स्लाइस फंक्शन का यूज़ करते हैं, ये भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा।
होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं www.learn2earnlabs.com/contactus.php। हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.